Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप सबको बताऊंगी कि दुनिया का सबसे ज़्यादा अपनाया जाने वाला धर्म इस्लाम कैसे स्प्रेड हुआ और कौन से एम्पायर्स ने इसको स्प्रेड किया। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज हम इस्लाम के बारे में पढ़ेंगे। तो इस्लाम की शुरुआत जो है वो अरब देश से हुई। अरब देश जिसको आज की डेट में हम सऊदी अरेबिया के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे इस्लाम के जो प्रॉफिट मोहम्मद थे, जिनको इस्लाम का फाउंडर माना जाता है, उनका जन्म हुआ। मक्का नामक स्थान पर जब उनका जन्म हुआ तो 40 साल की उम्र में उनको रियलाइज़ हुआ कि उनको भगवान ने अपना दूत बनाकर भेजा है और तब से उन्होंने इस्लाम की टीचिंग देना शुरू कर दिया। लेकिन मक्का के जो लीडर्स थे उनको ये पसंद नहीं था, इसलिए उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद को मदीना जाने के लिए विवश कर दिया। मदीना जाकर प्रॉफिट मोहम्मद और उनके फॉलोअर्स ने वहाँ पे फर्स्ट मुस्लिम कम्युनिटी इस्टेब्लिश करी और इस तरह से धीरे धीरे जो इस्लाम है वो पूरी अरब कंट्री में फैल गया। कुरान इस्लाम की पवित्र बुक है। इसमें जो है प्रॉफिट मोहम्मद की टीचिंग बताई गई है। उनके अकॉर्डिंग अगर आप कट्टर मुस्लिम हैं तो आपको ये पांच चीज़ें फॉलो करनी है। फर्स्ट कि भगवान एक है और वो अल्लाह है। सेकंड, आपको दिन में फाइव टाइम नमाज़ पढ़नी है। थर्ड, आपको अपनी सैलरी से जो ज़कात है उसका एक परसेंट हिस्सा जो है वो गरीबों को देना है। आप, आप आपको फास्टिंग करनी है रमज़ान के महीने में। इसके बाद आपको एक तीर्थ का कर के रूप में जो है हज से मक्का तक की यात्रा करनी है। मक्का जाकर इस तरह से इस्लाम जो है वो पूरी दुनिया में फैल गया। इस्लाम को फैलाने के लिए जो फॉलोअर्स थे उनको कैलिफ्स के नाम से जाना जाता है, जिनको हिंदी में हम खलीफा बोलते हैं। इसके बाद जो इस्लाम है धीरे धीरे पूरी दुनिया में फैल गया।
और आज ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जो है धर्म बन चुका है। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई है, इसको दोबारा एक बार फिर से मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस्लाम को फैलाने के लिए कई तरीके अपनाए गए। उन्होंने आक्रमण नीति अपनाई, उन्होंने ट्रेडिंग अपनाई, व्यापार के थ्रू इस्लाम को फैलाया। इसके बाद जो है व्यापार के थ्रू जब इस्लाम को फैलाया, उसके बाद उन्होंने मिशनरीज अपॉइंट किए, ठीक है, जो प्रचारक होते हैं। तो इस्लाम के जो प्रचारक हैं वो जगह जगह जाकर इस्लाम धर्म को फैलाने लगे। इसके बाद जो इस्लाम के तीर्थयात्री थे उन्होंने भी जगह जगह जाकर इस्लाम की टीचिंग लोगों को दी और इस तरह से इस्लाम आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रिलीजन बन गया है। Thanks, happy learning.